नमस्ते दोस्तों, मैं sonia goyal jaipurthepinkcity channel पर आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में एक ऐसी चीज के बारे में बताने वाली हूँ जो कि वजन को तेजी से बढ़ाता है, पाइल्स की प्रॉब्लम को ठीक करता है, इर्रेगुलर पीरियड्स की प्रॉब्लम को ठीक करता है, हाइट को तेजी से बढ़ाता है, कैल्शियम की कमी दूर करता है, कमजोरी दूर करता है, बॉडी को जबरदस्त एनर्जी और ताकत देता है, कब्ज की प्रॉब्लम दूर करता है, थकान दूर करता है, स्ट्रेस दूर करता है, नींद नहीं आने की प्रॉब्लम ठीक करता है, प्रोटीन का भंडार है, इम्यूनिटी बढ़ाता है, बदलते मौसम की हर बीमारी से बचाता है, चेहरे के अनचाहे बाल यानी फेशियल हेयर भी बड़ी ही आसानी से हटा देता है। तो चलिए देखते हैं ये चीज क्या है। दोस्तों, ये चीज है ayurveda में संपूर्ण आहार माना जाने वाला दूध। दूध हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। दूध हमारी बहुत सारी हेल्थ प्रॉब्लम से लेकर हमारी ब्यूटी और स्किन की खूबसूरती बनाए रखने तक में बहुत ही मददगार माना जाता है। हमारे दांतों और हड्डियों को मजबूत बनाकर हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रांग बनाता है। इतना ही नहीं, रोजाना दूध पीने से हम हमारे शरीर को बहुत सारी बीमारियों से भी बचाए रख सकते हैं, क्योंकि दूध में calcium, protein, phosphorus, potassium, vitamin A, vitamin B twelve, vitamin D, sodium और नियासिन काफी अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं। यही कारण है कि नए जन्मे बच्चों के लिए तो दांत आने तक सिर्फ दूध ही संपूर्ण आहार होता है, जो उनका पेट तो भरता ही है, लेकिन उनको बढ़ने के लिए सारे जरूरी पोषक तत्व भी सिर्फ और सिर्फ दूध से ही मिल जाते हैं और उनकी हेल्थ भी सिर्फ दूध पीने से ही एकदम अच्छी रहती है। कुल मिलाकर दूध हमारे लिए नेचर की दी हुई बहुत ही बढ़िया चीज है। तो आइए आज के इस वीडियो में हम एक एक करके देखते हैं कि किस किस बीमारी के लिए दूध का इस्तेमाल कैसे करना है, कब करना है और कितनी मात्रा में करना है। जिन लोगों को खाया पिया अंग नहीं लगता या जो लोग अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं और या फिर जिनकी हड्डियां कमजोर हैं, उनको दूध को कैसे यूज करना है, आइए ये देखते हैं। सबसे जल्दी वजन बढ़ाने का जो सबसे सरल तरीका है वो है दूध पीना, शहद का सेवन करना, मीठे फल खाना जैसे कि केला खाना। लेकिन केला आपको अकेला नहीं खाना है। केले में कैलोरीज और कार्बोहाइड्रेट्स खूब होते हैं और इसके साथ ही फाइबर, मिनरल्स और विटामिन्स भी खूब होते हैं, जो कि वजन बढ़ाने के लिए जरूरी होते हैं। तो मैं आपको बता रही थी कि आपको केला अकेला नहीं खाना है। आप एक गिलास दूध ले लीजिए। दूध आपको ठंडा ही लेना है, कच्चा दूध नहीं लेना है। दूध उबालकर ठंडा किया हुआ लेना है। इस दूध में आप जरूरत के अनुसार चीनी या मिश्री मिला लीजिए। अब आपको बस इतना ही करना है कि एक या दो केले खाकर ऊपर से दूध पी लेना है। आप इसे सुबह कर सकते हैं, दिन में दो बार भी अगर आप करना चाहें तो इसे सुबह और शाम को भी कर सकते हैं। इसे आप एक से दो महीने तक यूज कर सकते हैं। दोस्तों, ये ऐसी रेमेडी है जिसको यूज करने से 10 दिन में ही काफी वजन बढ़ते हुए हमने देखा है। पाइल्स को तेजी से और बड़ी ही आसानी से खत्म करने के लिए दूध बहुत ही कमाल की नेचुरल दवा है।
जिन्हें खून वाले या बिना खून वाले पाइल्स की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है या फिर बवासीर के मस्से हैं और या फिर फिस्टुला, फिशर जैसी कोई भी प्रॉब्लम है तो उनको दूध कैसे फायदा पहुंचा सकता है, आइए ये देखते हैं। दूध और नींबू बवासीर के लिए एक बहुत ही अच्छी घरेलू दवा है। नींबू के रस में सभी तरह के पाइल्स को ठीक करने की ताकत होती है। अब बात यह है कि नींबू का प्रयोग पाइल्स के लिए कैसे किया जाए। इसके लिए नींबू को दूध के साथ लेना चाहिए। नींबू को दूध के साथ कैसे लेना है, इसका पूरा तरीका मैं आपको बता रही हूँ। आपको सुबह सुबह एक गिलास दूध लेना है। दूध गाय का हो तो बहुत अच्छा है। दूध कच्चा भी ले सकते हैं या फिर उबाल कर ठंडा किया हुआ भी ले सकते हैं। अब आधा नींबू लेकर बीज निकाल दीजिए और इस आधे नींबू का पूरा रस इस दूध में निचोड़ लीजिए। इस दूध को नींबू निचोड़ते ही तुरंत पीना चाहिए। ध्यान रहे, नींबू का रस मिलाते ही दूध फटने से पहले ही पूरे दूध को पी जाना चाहिए, तभी ये असर करता है। दोस्तों, ayurveda के अनुसार नींबू में पाया जाने वाला खास एसिड मल को नर्म करता है और मल द्वार से संबंधित रोगों और मल त्यागने की क्रिया को ठीक करता है और दूध भी मल को नर्म करता है और दस्तावर होता है, यानी मल त्यागने की क्रिया को ठीक करता है। इसलिए नींबू और दूध इन दोनों की ये जोड़ी बवासीर के लिए सोने पे सुहागा की तरह है। ये प्रयोग आपको रोजाना सुबह सुबह खाली पेट करना चाहिए। इसे सात दिनों तक करना चाहिए। हमने देखा है कि ऐसा करने पर सात दिन में ही खूनी और बिना खून वाले दोनों तरह के पाइल्स ठीक हो जाते हैं, बवासीर ठीक हो जाती है, मस्से, फिस्टुला और फिशर जैसी हर तकलीफ ठीक हो जाती है। अगर किसी को बहुत ज्यादा ही तकलीफ हो और सात दिन में ठीक नहीं हो लेकिन कम हो जाए तो कुछ दिन और इस प्रयोग को किया जा सकता है। दोस्तों, दूध महिलाओं की खास बीमारियों के लिए भी एक रामबाण दवा का काम करता है। इसका कारण ये है कि दूध में जितने विटामिन, मिनरल और न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो किसी और चीज में नहीं होते। तो अगर किसी महिला को हार्मोनल इम्बैलेंस की प्रॉब्लम है या फिर इरेगुलर पीरियड्स की प्रॉब्लम है तो दूध से वो प्रॉब्लम कैसे ठीक हो सकती है, आइए ये देखते हैं। इरेगुलर पीरियड्स यानी अनियमित मासिक धर्म को ठीक करने के लिए एक इलाज है अजवाइन से। अजवाइन बहुत से स्त्री रोगों के लिए फायदेमंद होती है। यह गर्म होती है, इसलिए पीरियड्स की प्रॉब्लम में बहुत फायदा करती है। इरेगुलर पीरियड्स वाली लड़कियों और महिलाओं को अजवाइन से कैसे फायदा होता है वो देखिए। आप क्या कीजिए कि एक मुट्ठी अजवाइन लेकर मिक्सी में इसे सूखा ही पीस लीजिए। ऐसा करने से इसका पाउडर बन जाएगा। अब आपको इस अजवाइन पाउडर की आधा चम्मच एक ग्लास गर्म दूध के साथ सुबह खाली पेट खानी है और इसी तरह आधा चम्मच अजवाइन पाउडर एक ग्लास गर्म दूध के साथ रात को सोते टाइम खानी है। इसे दूध में मिलाकर नहीं खाना है। अजवाइन पाउडर की आधा चम्मच खाकर ऊपर से गर्म दूध पी लेना है। ऐसा आपको रोजाना एक महीने तक सुबह और रात को करना है। इस बीच पीरियड्स आ जाएं तो भी इस इलाज को करते रहना है, रोकना नहीं है। एक महीने तक ऐसा करने से इरेगुलर पीरियड्स की प्रॉब्लम या सही उम्र से पहले बिल्कुल बंद हो चुके पीरियड्स की प्रॉब्लम पूरी तरह ठीक हो जाती है। जिन बच्चों की हाइट बहुत कम है और अभी हाइट बढ़ने की उम्र चल रही है, वो अपनी हाइट बढ़ाने के लिए काफी मेहनत भी करते हैं, लेकिन फिर भी कुछ नहीं होता है। तो उनको हाइट बढ़ाने के लिए दूध को कैसे यूज करना है, आइए ये देखते हैं। एक गिलास दूध में एक चम्मच गुड़ मिलाकर पीने से हाइट तेजी से बढ़ती है।
इसके लिए आप एक गिलास दूध ले लीजिए। गाय का दूध इसके लिए सबसे अच्छा रहता है। दूध आपको कच्चा नहीं लेना है, बल्कि उबला हुआ लेना है। यानी गाय का कच्चा दूध पहले उबाल लीजिए और फिर उसे थोड़ी देर छोड़ दीजिए ताकि वो थोड़ा ठंडा होकर पीने लायक गर्म रह जाए। अगर आपके घर में पहले से ही दूध उबाल कर पूरी तरह ठंडा किया हुआ रखा है तो एक गिलास दूध लेकर पीने लायक गर्म कर लीजिए। अब इसमें आप एक चम्मच गुड़ अच्छी तरह मिला लीजिए। गर्म दूध होने से गुड़ इसमें अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा। इस दूध को आपको रोजाना सुबह खाली पेट पीना है। इसे रोजाना सुबह खाली पेट पीने से 40 दिनों में ही हाइट बढ़ जाती है। आप इसे 2 से 3 महीने तक पी सकते हैं। लड़के और लड़कियों दोनों के लिए ये रेमेडी बेहद कारगर है। इसे आप हर मौसम में यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर आप ऐसी जगह रहते हैं जहाँ गर्मी बहुत तेज पड़ती है तो गर्मी के मौसम में आप सुबह इसे यूज करने के बाद दिन में दही खाएं तो गुड़ गर्मी नहीं करेगा। दोस्तों, चेहरे के अनचाहे बाल यानी फेशियल हेयर रिमूव करने के लिए दूध सबसे ज्यादा परफेक्ट ब्यूटी प्रोडक्ट्स में से एक है। दोस्तों, ब्यूटी की बात हो और बेसन का नाम नहीं लिया जाए, ये एक तरह से इम्पॉसिबल ही है, क्योंकि बेसन का यूज ब्यूटी के लिए हर तरह से फिट बैठता है। फिर चाहे फेस पैक बनाना हो, स्क्रब बनाना हो या फिर हेयर पैक बनाना हो, हर तरह से ये हमारी ब्यूटी को निखारने का काम करता है। इसलिए ये चेहरे के अनचाहे बाल यानी फेशियल हेयर रिमूव करने के लिए भी बहुत यूजफुल है। साथ ही यह पैक चेहरे की रंगत भी निखारता है। आइए देखते हैं बेसन को यूज कैसे करना है। इसके लिए आपको एक कटोरी में 4 चम्मच बेसन लेना है। अब इसमें आधा कप ठंडा दूध डालना है, यानी कि इतना दूध लेना है कि बेसन आसानी से घुल जाए। फिर इसमें 1 चम्मच फ्रेश क्रीम और आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालकर इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम ना हो तो आप दूध की मलाई भी यूज़ कर सकते हैं। बस इन सब चीज़ों को मिलाते ही आपके लिए एक बढ़िया फेशियल हेयर रिमूवल बेसन पैक बनकर तैयार हो गया है। अब आप इसे अपने चेहरे और गर्दन पर अपनी उंगलियों से लगा लीजिए और इस पैक को 20-25 मिनट ऐसे ही लगा रहने दीजिए। ध्यान रखिए कि इसे आंखों पर, पलकों पर और आईब्रोज पर नहीं लगाना है। 20-25 मिनट बाद इसे रगड़ते हुए उतार लीजिए। इसे उतारते टाइम इतना जोर से भी नहीं रगड़ना है कि स्किन पर रैशेज हो जाएं या फिर फेस पर छोटे-छोटे दाने निकल आएं, इसलिए ध्यान से इस पैक को उतारना है। ये बेसन पैक पूरी तरह उतार लेने के बाद अपने चेहरे को सादे पानी से अच्छी तरह धो लीजिए। इस बेसन पैक को आपको सप्ताह में 2 बार यूज करना है, लेकिन इस पैक के फर्स्ट यूज में ही आपको अच्छा खासा फर्क महसूस होने लगेगा। बेसन के इस पैक के लगातार यूज से कुछ ही दिनों में आप देखेंगे कि आपके अनचाहे बाल पूरी तरह से साफ हो गए हैं और इसके साथ फेस पर एक निखार भी आ गया है, जिसने आपकी ब्यूटी में चार चांद लगा दिए हैं। यहाँ तक कि आप देखेंगे कि आपको देखने वाले आपकी ब्यूटी में आए चेंज को नोटिस किए बिना नहीं रह सकेंगे और आपकी तारीफ किए बिना नहीं रह सकेंगे। तो अब आप भी दूध को अपनी डेली लाइफ का हिस्सा बनाइए और फिर देखिए आपकी हर बीमारी और ब्यूटी प्रॉब्लम्स कैसे मिनटों में छू हो जाएंगी। तो ये था मेरा आज का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आप इसे फॉलो कीजिए और मेरे इसी तरह के बहुत आसान घरेलू नुस्खे देखते रहने के लिए jaipurthepinkcity चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।